क्या अब तक की सबसे लंबी छुट्टी खत्म होने का समय आ गया है? क्योंकि UGC ने अपने नए गाइडलाइन से कुछ इसी तरह के संकेत मिल रहे हैं। तो आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि गाइडलाइंस में क्या है और स्कूल और कॉलेज कब तक खुलने के आसार हैं। तो मेरा नाम है मुस्कान चौरसिया और आप देख रहे हैं the India insight. तो चलिए शुरू करते हैं। कोरोना वायरस महामारी के कारण महीनों से बंद यूनिवर्सिटीज और कॉलेजेस में अब क्लासेस शुरू होने की तैयारी चल रही है, लेकिन महामारी के बीच यहां कक्षाएं किस तरह संचालित की जाएगी, इसे लेकर UGC ने गाइडलाइंस जारी किए हैं। UGC द्वारा जारी इन गाइडलाइंस को स्टूडेंट्स के साथ साथ विश्वविद्यालय के सभी कर्मचारियों, शिक्षकों को भी मानने होंगे। UGC के गाइडलाइंस में 6 डे शेड्यूल से लेकर क्लास साइज कम करना व कैंपस में आइसोलेशन सेंटर बनाने तक शामिल है। कैंपस में एंट्री से लेकर सभी स्टूडेंट्स, फैकल्टीज व अन्य स्टाफ की स्क्रीनिंग जरूरी है। लक्षण पाए जाने पर मेडिकल जांच के बाद ही उन्हें कैंपस में प्रवेश करने की अनुमति मिलेगी। जिन्हें लक्षण पाए जाएंगे उनके लिए कैंपस में आइसोलेशन की सुविधा और जो कोविड-19 पॉजिटिव व्यक्ति के संपर्क में आए हों उनके लिए क्वारंटीन की सुविधा होनी चाहिए। अगर कैंपस में जगह ना हो तो किसी भी सरकारी अस्पताल या स्थानीय प्रशासन द्वारा स्वीकृत परिसर की व्यवस्था करनी होगी। क्वारंटीन व आइसोलेशन में रहने वालों के लिए सुरक्षा, सफाई, स्वास्थ्य, खाना व पानी की उचित व्यवस्था सुनिश्चित करनी होगी। कॉलेज विश्वविद्यालय 6 डे शेड्यूल का पालन करें ताकि फिजिकल डिस्टेंसिंग का पालन करने के लिए अलग अलग फेज में क्लासेस संचालित की जा सके। क्लासेस की साइज कम करें, उसे अलग अलग टुकड़ों में बांटा जा सकता है। संस्थान के क्लासरूम के आकार के अनुसार एक बार में क्लासेस करने वाले स्टूडेंट्स की संख्या सुनिश्चित की जाए। 50% तक स्टूडेंट्स कम किए जा सकते हैं, उन्हें रोटेशन के आधार पर क्लासेस करने के लिए बुलाया जा सकता है। संस्थान की जरूरत के अनुसार प्रतिदिन टीचिंग के घंटे बढ़ाए भी जा सकती है। वही खबर यह भी आ रही है कि स्टूडेंट्स को ऑनलाइन और ऑफलाइन क्लासेस के बीच चुनने का मौका मिलेगा, जिसमें स्टूडेंट्स अपनी सहूलियत के अनुसार चयन कर सकते हैं। साथ साथ स्कूलों को भी चरणबद्ध तरीके से खोलने का गाइडलाइंस जारी कर दिया गया है, जिसमें कक्षा 9 से 12वीं के छात्रों को ही शामिल किया जा सकेगा, बाकी के लिए ऑनलाइन क्लासेस जारी रहेंगे। UGC ने यूनिवर्सिटीज व कॉलेजेस से कहा है कि वे चरणबद्ध तरीके से क्लासेस का संचालन शुरू करें। सिर्फ वही संस्थान खोले जा सकेंगे जो कंटेनमेंट जोन से बाहर होंगे। कंटेनमेंट जोन में रहने वाले स्टूडेंट्स व स्टाफ को भी कॉलेज कैंपस में एंट्री की अनुमति नहीं होगी, न ही बाहर के स्टूडेंट्स या स्टाफ को कंटेनमेंट जोन में जाने की अनुमति होगी।
जरूरत के अनुसार छात्रावास खोले जा सकेंगे, लेकिन सख्त देखरेख, सुरक्षा व संस्थान के मानकों का ख्याल रखते हुए। हालांकि किसी भी छात्रावास में फिलहाल कमरे की शेयरिंग की अनुमति नहीं होगी, यानी एक कमरे में एक ही स्टूडेंट्स रह सकेंगे। जिनमें लक्षण पाए जाएंगे उन्हें किसी भी परिस्थिति में हॉस्टल में रहने की अनुमति नहीं होगी। इन गाइडलाइंस के साथ UGC ने यह भी कहा है कि कक्षाओं का संचालन कब से करना है, इसका निर्णय सभी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज व सेंट्रल फंडेड यूनिवर्सिटीज के वाइस चांसलर ले सकेंगे। वहीं स्टेट यूनिवर्सिटीज व कॉलेजेस के मामले में यह फैसला संबंधित राज्य सरकार लेगी। तो क्या आप इस फैसले से खुश हैं? हमें कमेंट कर जरूर बताएं। तो आज के लिए बस इतना ही। इसी के साथ मेरे वीडियो को लाइक और शेयर कर मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद।